गुड मॉर्निंग बच्चों। बच्चों गुड मॉर्निंग। बच्चों आज के क्लास में हम लोग देखेंगे Human reproduction से रिलेटेड बात। Human reproduction का सबसे पहले जो हम लोग देखने जा रहे हैं lecture one, step by step हम लोग Human reproduction से रिलेटेड बात करेंगे कि क्या होता है Human reproduction. और आपको बता दूं इसमें हम लोग line by line NCERT cover करेंगे। हम लोग क्या कवर करेंगे इसमें, line by line NCERT को कवर करते चलेंगे। एक एक लाइन NCERT का आपको मैं इसमें कवर करके दूंगा आपको बच्चों। बच्चों Human reproduction की जो हम लोग बात कर रहे हैं तो Human reproduction में मेनली क्या होता है कि बेबी का जनरेशन। जो हम लोग बात कर रहे हैं reproduction, री मतलब क्या होता है, दोबारा से प्रोडक्शन करना, अपने जैसा दूसरा, अपने जैसा दूसरे को प्रोड्यूस कर देना ही क्या कहलाता है, reproduction. तो री मतलब होता है दोबारा अब प्रोडक्शन करना, अपने जैसा दूसरे को प्रोड्यूस कर देना ही क्या कहलाता है, reproduction की हम लोग बात करते हैं। तो हम लोगों में जो reproduction होता है Human reproduction, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कैसे होगा हम लोग में reproduction. तो हम लोग में जब भी reproduction की बात करेंगे तो हम लोग क्या बात करते हैं, सेक्सुअल reproduction से रिलेटेड बात करते हैं। Human reproduction में जो बात करेंगे हम लोग, इससे रिलेटेड बात करेंगे, सेक्सुअल reproduction से रिलेटेड हम लोग बात करते हैं कि Human reproduction कैसा होगा, सेक्सुअल reproduction. तो हम लोग सेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म है, और जो भी सेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म है तो उसका कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर्स होता है। जैसे सेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म की जो हम लोग बात करें, उसमें जो हम लोग बात करेंगे बच्चों, तो maternal and paternal gamete fuse होना जरूरी है। कहने का मतलब जो जेनेटिक रिकम्बिनेशन है वो होना जरूरी है। और जब जेनेटिक रिकम्बिनेशन होगा तो उसमें हम लोग किसकी बात करते हैं, वेरिएशन। जब भी जेनेटिक रिकम्बिनेशन की हम लोग बात करेंगे तो उसमें क्या होता है, वेरिएशन। क्योंकि गैमिट जब भी मिलेगा तो मेल गैमिट और फीमेल गैमिट, दो गैमिट की हम लोग यहाँ बात करेंगे, और उसी के कारण क्या हो जाता है, वेरिएशन। तो जैसे आप लोग जानते हो कि कोई मेल है और कोई फीमेल है, तो मेल का स्पर्म, मेल का स्पर्म और फीमेल का क्या होता है, ओवा। और यही स्पर्म और ओवा जो मिलेगा तो दोनों का गैमिट, बोले तो मेल गैमिट स्पर्म और फीमेल गैमिट ओवा, ये क्या है, स्पर्म है तो बोले तो गैमिट है, और इधर जो है ओवा है गैमिट, ये भी गैमिट होगा।
तो स्पर्म और ओवा का आपस में फ्यूजन, तो यही जो होगा तो ये क्या होता है, जायगोट बन जाता है। क्या होता है, जायगोट की हम लोग बात करते हैं। और यही जब जायगोट बनेगा तो यही क्या करवाएगा, वेरिएशन। जायगोट जो होगा तो हम लोग क्या बात करेंगे कि यहाँ वेरिएशन आएगा। तो सेक्सुअल reproduction की जो हम लोग बात करते हैं तो इसमें हम लोग क्या बात करेंगे, गैमिट का फ्यूजन होगा, और गैमिट का फ्यूजन होगा तो इसमें वेरिएशन होगा। और आपको बता दूं जब भी वेरिएशन होगा तो वेरिएशन के बाद ही हम लोग बात करते हैं क्या होगा, इवोल्यूशन। वेरिएशन के बाद क्या हम लोग बात करेंगे बच्चों, इवोल्यूशन से रिलेटेड बात करेंगे कि जब वेरिएशन होगा तो हम लोग बात करेंगे कि क्या होगा, इवोल्यूशन। तो ये जैसे है वेरिएशन लीड्स टू इवोल्यूशन, कि इवोल्यूशन की हम लोग बात करेंगे। बच्चों हम लोग यहाँ पे जो और बात करें, जितना ज्यादा वेरिएशन होगा नहीं तो उतना ज्यादा क्या होगा, इवोल्यूशन की हम लोग बात करेंगे। अब जो वेरिएशन हुआ, जो इवोल्यूशन हुआ, तब इवोल्यूशन में क्या है कि कोई होगा जो स्ट्रांग हो जाएगा और कोई होगा जो वीक हो जाएगा, क्योंकि जब वेरिएशन आ रहा है तो स्ट्रांग और वीक वाली बात करेंगे हम लोग। तो स्ट्रांग जो होगा वो सर्वाइव कर जाता है, स्ट्रॉन्गर वन सर्वाइव, और जो वीक है वो धीरे धीरे कहिए कि हटता चला जाएगा, खत्म होता चला जाएगा। और यही रीजन है कि सेक्सुअल reproduction में जो भी स्पीसीज है वो इम्प्रूव करता चला जाता है। हम लोग बोलते हैं ना कि माँ बाप से ज़्यादा तेज उसका बच्चा हो जाता है, तो इस सेक्सुअल reproduction का ही पार्ट होता है। क्योंकि क्या हो गया कि जो कमज़ोर है वो धीरे धीरे हटता चला जाता है, और जो वीक है, जो स्ट्रांग है वो परसिस्ट कर जाएगा, और जो वीक है वो हटता चला जाता है। सेक्सुअल reproduction की जो हम लोग बात करेंगे बच्चों, इसका कुछ अपना कैरेक्टरिस्टिक्स होता है। सेक्सुअल reproduction जो होता है ना, ये कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है। It is a complex process. Sexual reproduction में जो हम लोग बात करें तो ये क्या होगा, स्लो प्रोसेस भी होगा। कॉम्प्लेक्स तो होता ही है, साथ में ये क्या होता है, it is a slow process होता है। जैसे अगर हम लोग बात करें एलिफेंट का, हाथी में जो हम लोग बात करें तो उसका हाथी का जो गेस्टेशन पीरियड है 22 मंथ का होता है। 22 मंथ का गेस्टेशन पीरियड किसमें होता है, एलिफेंट में या हाथी में जो हम लोग बात करते हैं तो 22 मंथ का गेस्टेशन पीरियड होता है। कहने का मतलब हथनी जो प्रेग्नेंट होती है वो कितने दिन होगी, 22 मंथ तक। नहीं, सेक्सुअल reproduction की जो बात करेंगे ये तभी संभव होता है या ऑर्गेनिज्म तभी सेक्सुअल reproduction करता है जब उसका फेवरेबल कंडीशन हो। फेवरेबल कंडीशन में ही क्या होता है, सेक्सुअल reproduction से रिलेटेड हम लोग बात करते हैं।
और सेक्सुअल reproduction में क्या हो गया कि स्लो प्रोसेस है, प्लस क्या है कि इसमें नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म की अगर हम लोग बात करें तो a small number of organism are produced. कि नंबर जो ऑर्गेनिज्म का है ये स्मॉल नंबर में ऑर्गेनिज्म प्रोड्यूस होता है। आइए कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हम लोग देखें अभी तक जो पढ़े हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है वेरिएशन लीड्स टू। पहला option evolution, reproduction, locomotion, respiration. Answer क्या जाएगा बच्चों? इवोल्यूशन। वेरिएशन अभी अभी बताया था आपको। आइए देखते हैं reproductive system से रिलेटेड बात। हम लोग किससे रिलेटेड बात देखेंगे? Reproductive system. बच्चों reproductive system को अगर मैं आपको दिखाऊं कि reproductive system, तो एक देखिए human reproductive system, ये जो आपको दिख रहा है ये क्या दिख रहा है? Human reproductive system. और ये female reproductive system से रिलेटेड हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं। इसी reproductive system में अगर मैं स्केलेटन को हटा दूं, यहाँ जो स्केलेटन दिख रहा है आपको, इस स्केलेटन को हटा दिया गया, अब आप जो देख रहे हो तो ये पूरा का पूरा reproductive system की हम लोग बात कर रहे हैं। नहीं, ये पूरा का पूरा क्या है? Male reproductive, female reproductive system है। नहीं, female reproductive system में हम लोग जो बात करेंगे ओवरी से रिलेटेड बात करते हैं। Female reproductive system में क्या बात करेंगे हम लोग? ओवरी से रिलेटेड हम लोग बात करेंगे। जैसे आप देखो यहाँ पे ये जो है, मैं जिस पे जूम करने जा रहा हूँ, ये क्या है? ओवरी है। ये female reproductive system में जो ओवरी होता है वन पेयर ओवरी। इसके अलावा फैलोपियन ट्यूब होगा, ये भी वन पेयर फैलोपियन ट्यूब होता है, लेफ्ट साइड का और राइट साइड का। नहीं, इसके अलावा जो हम लोग बात करें यूटेरस, यूटेरस बात करें तो ये पूरा पार्ट जो आपको ब्लिंक करता हुआ नजर आ रहा होगा, ये क्या है? यूटेरस की बात करते हैं हम लोग। और अगर मैं यूट्रस की जो बात किया, यूट्रस को अगर मैं सेक्शन काट दूं हाफ पार्ट, तो यूट्रस में जो टिप पार्ट होता है ये वाला पार्ट सर्विक्स कहलाता है, और देन ये वाला पार्ट वेजाइना। वेजाइना के बाद जो कुछ पार्ट है ये सब पार्ट वल्वा कहलाता है। तो ये reproductive system, female reproductive system की हम लोग बात कर रहे हैं। और इसी में मेमोरी ग्लैंड, मेमोरी ग्लैंड भी मौजूद होता है। तो ये किसकी बात हम लोग कर रहे हैं? Female reproductive system की बात कर रहे हैं। इसी तरह से female reproductive system के बाद जो दूसरा reproductive system की बात करें तो एक क्या होता है इसी में Male reproductive system. फीमेल के बाद जो बात करेंगे हम लोग तो दूसरा क्या हो जाता है? Male reproductive system से रिलेटेड हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। फिर आइए देखते हैं हम लोग उसका Male Reproductive System की जो हम लोग बात करते हैं। तो ये जो दिख रहा है आपको स्केलेटन सिस्टम के साथ साथ Male Reproductive System का जो हम लोग बात करने जा रहे हैं, ये जो दिख रहा है ये Male Reproductive System से रिलेटेड बात कर रहे हैं, स्केलेटन के साथ साथ Male Reproductive System. चलिए स्केलेटन को मैं हटा दूं तो यही आपके सामने जो यहाँ पे दिया हुआ है ये Male Reproductive System का पार्ट है। Male Reproductive System में अगर हम लोग जाएं तो टेस्टिस यहाँ पे आपको अब दिख रहा होगा वन पेयर टेस्टिस, ये एक टेस्टिस, ये दूसरा टेस्टिस, राइट साइड का टेस्टिस है, ये लेफ्ट साइड का टेस्टिस है, ये टेस्टिस है। टेस्टिस के बाद ये वाला पार्ट इपिडिडाइमिस होता है, नहीं इपिडिडाइमिस वन पेयर होता है। पाइपलाइन स्ट्रक्चर जो दिख रहा है ये भास डिफरेंस कहलाता है, क्या कहलाता है? भास डिफरेंस वन पेयर स्ट्रक्चर होता है। ये वाला पार्ट सेमाइनल वेजाइकल, ये भी वन पेयर स्ट्रक्चर होता है। इसके अलावा वन जो हम लोग बात करते हैं प्रोस्टेट ग्लैंड, ये वन होता है, सिंगल होता है। प्रोस्टेट ग्लैंड के बाद जस्ट इसके नीचे देखिएगा ये बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड या कॉपर्स ग्लैंड, उससे रिलेटेड बात करते हैं। और देन पेनिस से रिलेटेड हम लोग बात करते हैं। पेनिस का ये बॉडी वाला पार्ट, ये पेनिस वाला पार्ट हो जाता है, और यही पेनिस है और सबसे टिप पार्ट ग्लांस पेनिस के नाम से जाना जाता है। ये Male Reproductive System. कहने का मतलब है कि हम लोग जो reproductive system की बात कर रहे हैं इसमें आपको क्या दिखेगा, reproductive system अगर बात करें तो उसमें दो होता है reproductive system, एक जो अभी अभी मैंने बात किया Male Reproductive System, और जो जस्ट उससे पहले जो बात किया female Reproductive System का। तो Male Reproductive System और Female Reproductive System, और यही दोनों reproductive system के बाद जो हम लोग बात करते हैं क्या, गैमिटोजेनेसिस का। गैमिटोजेनेसिस कहने का मतलब Male Reproductive System की जो हम लोग बात कर रहे हैं तो इसी में क्या बनेगा, गैमिटोजेनेसिस में स्पर्म, हम लोग जो स्पर्म की बात करते हैं इसी Male Reproductive System में होगा, और Female Reproductive System में हम लोग क्या बात करेंगे, ओवा से रिलेटेड, तो स्पर्म और ओवा होगा। और फिर यही स्पर्म का प्रोडक्शन गैमिटोजेनेसिस कहलाएगा, ओवा का प्रोडक्शन गैमिटोजेनेसिस कहलाएगा। इसके बाद जो हम लोग बात करेंगे मेंस्ट्रुअल साइकिल का, जो फीमेल का reproductive फेज की हम लोग बात करते हैं वो क्या कहलाता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल। मेंस्ट्रुअल साइकिल में ही हम लोग देखेंगे कैसे ओवा मैच्योर होता है, ग्रेफेन फॉलिकुलर का मैच्योरेशन से रिलेटेड मेंस्ट्रुअल साइकिल में बात करेंगे। फिर स्पर्म और ओवा का मीटिंग, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, फर्टिलाइजेशन। स्पर्म और ओवा जब आपस में मिलता है क्या कहलाएगा, फर्टिलाइजेशन कहलाएगा। और आफ्टर फर्टिलाइजेशन जो हम लोग बात करेंगे क्या हो जाता है, गेस्टेशन। फर्टिलाइजेशन के बाद नहीं, गेस्टुलेशन, प्रेगनेंसी पीरियड स्टार्ट हो जाता है।
और प्रेगनेंसी पीरियड जैसे ही स्टार्ट होगा तब वहां पे क्या स्टार्ट हो जाएगा, बेबी का डेवलपमेंट, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, ऑर्गेनोजेनेसिस। ऑर्गेनोजेनेसिस जो स्टार्ट होगा तो वहीं प्लासेंटा फॉर्मेशन, इस सबसे रिलेटेड बात करेंगे हम लोग reproductive system में। और देन जब बेबी पूरी तरह से मेच्योर हो जाता है तो बेबी का बाहर आना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, पार्चुरेशन। और देन हम लोग बात करेंगे मदर या माँ जो हम लोगों को मिल्क फीडिंग कराई, बोले तो लैक्टेशन, जो माँ बच्चे को दूध पिलाती है तो हम लोग इसको क्या बोलेंगे, लैक्टेशन पीरियड बोलेंगे हम लोग। तो ये सब प्रोसेस क्या है, स्टेप बाय स्टेप हम लोग को देखना है। तो सबसे पहले हम लोग Human reproductive system से रिलेटेड बात करने जा रहे हैं। नहीं तो Human reproductive system में क्या होगा, it is a form of sexual reproduction resulting in the conception of a child, जिसके कारण क्या हो जाता है कि बेबी का डेवलपमेंट आप बोल सकते हो या चाइल्ड आ जाता है। ये जो चाइल्ड आपको दिख रहा है तो ये reproduction का ही कमाल है कि ये चाइल्ड या बेबी आ जाता है। ये जो होता है टिपिकली हम लोग अगर बात करें involve sexual intercourse between men and women. जो चाइल्ड आएगा तो कैसे आएगा, तो चाइल्ड आने के लिए गैमेट का फ्यूजन होना जरूरी है, बोले तो स्पर्म और ओवा का फ्यूजन होना जरूरी है। तो मेल का स्पर्म और फीमेल का ओवा जब तक आपस में मिलेगा नहीं तब तक सेक्सुअल reproduction होगा नहीं। तो मेल और फीमेल जब आपस में इंटरकोर्स करेगा, बोले तो मेल का पेनिस फीमेल के जब वेजाइना में इंसर्ट होगा तो उसी प्रोसेस को हम लोग क्या बोल देते हैं, इंटरकोर्स। जो इंटरकोर्स होगा तो मेल क्या करेगा, अपना गैमिट को ट्रांसफर कर देगा किसमें, फीमेल के वेजाइना में। मेल क्या करेगा, अपने गैमिट को ट्रांसफर करेगा फीमेल के वेजाइना में। और जब फीमेल के वेजाइना में गैमिट का ट्रांसफर होगा तभी जाके स्पर्म और ओवा आपस में मिलेगा। और जब स्पर्म और ओवा आपस में मिलेगा तभी जाके आप बोल सकते हो कि यही स्पर्म और ओवा जब आपस में मिलेगा तभी जायगोट बनेगा। तो स्पर्म और ओवा को मिलाना जरूरी है, क्योंकि ओवा तो फीमेल के बॉडी में है और स्पर्म मेल के बॉडी में है, तो दोनों गैमेट अलग-अलग बॉडी में है। तो दोनों गैमेट को एक बॉडी में लाने के लिए वहां इंटरकोर्स चलता है, जिसको सेक्सुअल इंटरकोर्स हम लोग बोलते हैं। नहीं कि मेल क्या करेगा, पेनिस के द्वारा फीमेल के वेजाइना में स्पर्म डिलीवर करवाने का काम करेगा, स्पर्म का डिलीवरी का काम करेगा। और जब स्पर्म डिलीवर हो जाएगा तब फीमेल के बॉडी के अंदर क्या होगा कि फर्टिलाइजेशन की हम लोग फिर बात करेंगे कि फर्टिलाइजेशन ये सब होगा। अब क्या होता है कि Human reproductive system में कुछ इवेंट सब है। क्या इवेंट है Human reproductive system में? जो इवेंट है, अगर हम लोग इवेंट की बात करें तो इवेंट में कौन-कौन सा इवेंट आता है। सबसे पहला इवेंट जो यहाँ पे बताया जाता है वो क्या है, गैमिटोजेनेसिस।
पहला इवेंट जो होता है गैमेटोजेनेसिस, मतलब गैमेट का फॉर्मेशन होना बहुत जरूरी है। गैमेटोजेनेसिस के बाद जो दूसरा इवेंट की हम लोग यहाँ पे बात करेंगे इनसेमिनेशन, मतलब entry of sperm into the female genital tract जिसको हम लोग बोलते हैं, प्रोसेस क्या कहलाएगा, इनसेमिनेशन कहलाएगा। इनसेमिनेशन के बाद जो नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे फर्टिलाइजेशन। तो फर्टिलाइजेशन में क्या होगा, fusion of gamete and formation of zygote, formation zygote नहीं, देन इम्प्लांटेशन की हम लोग बात करेंगे, development of blastocyst and attachment to the uterine wall, ये होता है इम्प्लांटेशन, यहाँ से प्रेगनेंसी स्टार्ट हो जाता है। तो गेस्टेशन पीरियड बोलते हैं। गेस्टेशन अब जो होगा तो इसमें क्या होगा, एम्ब्रायनिक डेवलपमेंट की बात करेंगे हम लोग, और देन चाइल्ड का बर्थ जो कि क्या कहलाता है, पार्चुरेशन। तो सबसे पहला प्रोसेस जो होगा यहाँ पे वो क्या होगा, एक नंबर प्रोसेस की बात करें तो gametogenesis, then insemination, then fertilization, then यहाँ पे जो बात करेंगे इम्प्लांटेशन, देन पार्चुरेशन, गेस्टेशन और देन पार्चुरेशन। नहीं, इस तरीके से क्या होगा कि ये स्टेप में आपको दिया हुआ है कि Human reproductive system का इवेंट कैसे कैसे चलेगा, Human reproductive system का जो इवेंट की हम लोग बात कर रहे हैं वो कैसे कैसे चलेगा, तो ये सारा बात मैंने आपको बताया। इसमें इस केस में जो देखिएगा आप, ये जो पेनिस आपको दिख रहा है, नहीं ये जो पेनिस आपको दिख रहा है, तो पेनिस में के द्वारा क्या किया जाएगा, पेनिस के द्वारा जो हम लोग बात करेंगे तो इसको स्पर्म का डिलीवरी, स्पर्म या सीमेन की जो हम लोग बात करते हैं उसको जो डिलीवर किया जाएगा, तो इसी पेनिस के द्वारा क्या किया जाएगा, स्पर्म को फीमेल के भेजाना में डिलीवर किया जाएगा। नहीं तो स्पर्म का डिलीवरी है, स्पर्म जो है फीमेल के भेजाना में जो डिलीवर करेगा इसी के द्वारा डिलीवर करेगा बच्चों, यही पेनिस के द्वारा स्पर्म डिलीवर करेगा। लेकिन स्पर्म उसके लिए बनेगा तो गैमेट का बनना जो होता है, तो गैमेट का बनना कहाँ पे होगा, गैमेट जो बनेगा तो गैमेट तो बनेगा आपको कहाँ पे, वो तो आपको बन जाएगा किसके अंदर, गैमेट की बनने की जो बात करेंगे तो टेस्टिस के अंदर। गैमेट कहाँ बनेगा बच्चों, टेस्टिस के अंदर गैमेट का प्रोडक्शन की हम लोग बात करेंगे। इसमें जो आपको टेस्टिस दिख रहा है नहीं, तो वो टेस्टिस के अंदर आपको गैमेट बनेगा और देन वही मेल के द्वारा क्या करेगा, उस गैमेट को ट्रांसफर करवा दिया जाएगा। और देन मेल जब गैमेट को ट्रांसफर करेगा, ये जो टेस्टिस आपको दिख रहा है यहीं पे स्पर्म बनेगा और यही स्पर्म इधर होते हुए इसका अपना पाथ है और वो क्या होगा, पेनिस के द्वारा बाहर आ जाएगा, बोले तो फीमेल के भेजाना तक इसको पहुंचा दिया जाएगा। तो हम लोग बारी बारी से इसमें देखते हैं Human reproductive system की जो हम लोग बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले किससे रिलेटेड बात कर लेते हैं? Male reproductive system. नहीं, अब Male reproductive system में ढेर सारा पार्ट मौजूद होता है। जैसे अगर एक एक पार्ट की बात करें हम लोग, नेम ऑफ द पार्ट, नहीं पार्ट की अगर बात करें Male reproductive system में, तो ये जो पहला पार्ट आपको दिखता है, दिख रहा है, ये क्या कहलाता है? स्क्रोटम। ये जो पार्ट है बाहर से जो ये है, ये वाला पार्ट, यही पार्ट क्या कहलाएगा? स्क्रोटम। एक थैला लाइक स्ट्रक्चर होता है, तो इसी पार्ट को हम लोग क्या बोल देते हैं? स्क्रोटम। स्क्रोटम के बाद जो दूसरा पार्ट अगर आपको बात करें, ये जो दिख रहा है अंदर में, इसी को क्या बोलते हैं हम लोग? टेस्टिस। वन पेयर टेस्टिस होता है। तो ये वाला पार्ट जो आपको दिख रहा है बच्चों, ये क्या है? ये टेस्टिस वाला पार्ट हो जाता है। टेस्टिस के बाद जस्ट उसके ऊपर में जो पार्ट आपको दिख रहा है वो कौन सा पार्ट है? ईपीडिडेमिस। ये वाला पार्ट जो होता है ऊपर वाला पार्ट, ये क्या कहलाएगा? ईपीडिडेमिस कहलाएगा। ईपीडिडेमिस के बाद जो पाइपलाइन स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है वो कहलाएगा भास डिफरेंस। यही जो ईपीडिडेमिस, ये ऊपर की ओर जो पाइपलाइन स्ट्रक्चर आपको लेके आ रहा है, यही वाला पार्ट क्या कहलाएगा? भास डिफरेंस। भास डिफरेंस के बाद ये जो आपको दिख रहा है अंदर में, ये यूरिनरी ब्लडर कहलाता है। यूरिनरी ब्लडर जिसको हम लोग बोलते हैं, तो ये वाला पार्ट यूरिनरी ब्लडर वाला पार्ट है। उसके बाद यूरिनरी ब्लडर के बाद जो हम लोग बात करें, प्रोस्टेट ग्लैंड, ये वाला पार्ट, ये जो पोर्शन आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये प्रोस्टेट ग्लैंड है। और प्रोस्टेट ग्लैंड के बाद जो नेक्स्ट आप बात करोगे यहाँ, सेमाइनल वेजाइकल, या इधर जो ये वाला पार्ट है ये कौन सा है? इधर लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है, सेमाइनल वेजाइकल। पीछे के साइड जो ये दिख रहा है आपको, ये क्या दिख रहा है? एनस। ये वाला पार्ट जो है ये क्या है? एनस वाला पार्ट है। एनस के बाद जो आगे के साइड से आपको दिख रहा है ये कौन सा पार्ट है? पेनिस। ये कौन सा पार्ट दिख रहा है आपको? ये पेनिस। तो एनस के बाद जो नेक्स्ट पार्ट हम लोग बात कर रहे हैं तो वो क्या, कौन सा पार्ट हो जाएगा? पेनिस। आइए इसी चीज को हम लोग और क्लियर व्यू में अच्छे से देखते हैं। एक एक पार्ट जो भी है इसका क्लियर व्यू हम लोग देखते हैं बच्चों। तो क्लियर व्यू अगर देखना है तो ये देखिए यहाँ पे जो पार्ट है यही पार्ट क्या कहलाता है? स्क्रोटम। ये जो पार्ट आपको दिख रहा है ये क्या है? स्क्रोटम। स्क्रोटम के बाद अंदर में अगर हम लोग घुसे इसमें, तो ये वाला पार्ट जो अभी अभी मैंने आपको बताया टेस्टिस, टेस्टिस के जस्ट ऊपर वाला पार्ट ये जो है एपिडिडाइमिस कहलाता है। टेस्टिस के ये वाला पार्ट जस्ट ऊपर वन पेयर स्ट्रक्चर है, तो ये क्या कहलाएगा? एपिडिडाइमिस कहलाता है। मैं स्केलेटन हटा देता हूँ।
तो और क्लियर व्यू आएगा आपको। तो देखिए टेस्टिस के ऊपर जो चिपका हुआ पार्ट है, इसी पार्ट को हम लोग क्या बोल रहे हैं, एपिडिडाइमिस। एपिडिडाइमिस कंटिन्यू हो जाता है पाइपलाइन स्ट्रक्चर जो ये दिख रहा है आपको, ये जो इसको ब्लिंक करवा देता हूं मैं, वास डिफरेंस, ये लेफ्ट साइड का है, उधर उस साइड में राइट साइड का दिख रहा है ये वास डिफरेंस। वास डिफरेंस के बाद ये जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, यही है सेमाइनल वेजाइकल। ये जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर है ये क्या है, सेमाइनल वेजाइकल। उसके जस्ट नीचे ये हार्ट शेप स्ट्रक्चर जो आपको दिख रहा है, प्रोस्टेट ग्लैंड है, सिंगल होता है, हार्ट शेप स्ट्रक्चर होता है। प्रोस्टेट ग्लैंड के जस्ट नीचे देखिएगा आप ये वाला पार्ट, तो ये कहलाता है बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड। क्या कहलाएगा, बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड कहलाता है। और देन बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड के बाद ये जो दिख रहा है आपको ये पूरा पार्ट पेनिस कहलाता है। ये क्या कहलाता है, पेनिस। ये बॉडी ऑफ पेनिस है और ये ग्लांस पेनिस कहलाता है। तो ये क्या है, Human reproductive system का, ये मैंने क्या दिखाया आपको, जस्ट एक ओवरव्यू या आप कहिए कि पार्ट है। तो जितना भी पार्ट है सबका नाम मैंने आपको बता दिया कि इसमें स्क्रोटम कौन है, नहीं टेस्टिस कौन है, epididymis, penis, vas deferens, urinary bladder, seminal vesicle, prostate gland, anus, ये सब चीज को मैंने आपको दिखा दिया। अब हम लोग जो बात कर रहे हैं Male reproductive system में, तो यहाँ पे जो सेक्स ऑर्गन है, Male reproductive system का जो सेक्स ऑर्गन है ये कहाँ लोकेटेड रहेगा, ये रहता किस जगह पे। Male reproductive system का जो सेक्स ऑर्गन की हम लोग बात कर रहे हैं तो इसका लोकेशन क्या होगा। तो the sex organ which are located in pelvic region, कहाँ रहेगा, pelvic region, including a one pair of testis along with accessory duct, gland and external genitalia. ये सब कहाँ पे रहेगा, पेल्विक रीजन। तो पेल्विक रीजन जो होगा तो पेल्विक बोन के जस्ट नीचे, हमारा जो पेल्विक बोन है उसके कहिए कि जस्ट नीचे लोकेटेड रहता है पेल्विक रीजन में, नीचे के साइड से रहता है, जिसमें वन पेयर टेस्टिस, ये जो आपको टेस्टिस दिख रहा है, अलॉन्ग विथ एसेसरी डक्ट, बहुत सारा डक्ट जो ये पाइपलाइन स्ट्रक्चर सब दिख रहा है, एपिडिडाइमिस, ये पाइपलाइन स्ट्रक्चर, ये सब क्या है, डक्ट है, इजैकुलेटरी डक्ट है। और देन ग्लैंड, कुछ ग्लैंड है जैसे सेमिनल वेजाइकल है, यही कॉपर्स ग्लैंड है, यही प्रोस्टेट ग्लैंड है। तो ये डक्ट और ग्लैंड ये सब किस जगह पे, तो निचला साइड में बोले तो पेल्विक रीजन में मौजूद होता है Human reproductive system. एक एक करके बारी बारी से हम लोग देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे टेस्टिस से रिलेटेड बात। ये जो सामने में आपको दिख रहा है ये ओवल शेप का, ये क्या दिख रहा है आपको, टेस्टिस। ये जो है testicle, a pair of soft smooth oval and pinkish male primary sex organ. Male का ये क्या हो जाता है, टेस्टिकल जो बात करते हैं ये प्राइमरी सेक्स ऑर्गन में आ जाता है, तो ये प्राइमरी सेक्स ऑर्गन कहलाता है बच्चों। अब क्वेश्चन ये है कि सर प्राइमरी सेक्स ऑर्गन बोलते क्यों है? तो प्राइमरी सेक्स ऑर्गन उस ऑर्गन को बोला जाता है जो गैमिट प्रोडक्शन के साथ साथ, गैमिट प्रोडक्शन के साथ साथ क्या बनाएगा, गैमिट के साथ साथ जो सेक्स हार्मोन का प्रोडक्शन करेगा तो उसको बोलते हैं प्राइमरी सेक्स ऑर्गन। तो टेस्टिस जो होता है मेल में, ये प्राइमरी सेक्स ऑर्गन होता है। तो जैसा कि बताया, एक पेयर स्ट्रक्चर होगा, सॉफ्ट होगा, स्मूथ होता है। शेप की बात करें तो ओवल शेप का होता है और पिंकिश कलर का होता है। और प्राइमरी सेक्स ऑर्गन है, मतलब इसी के अंदर मेल का गैमिट बोले तो स्पर्म बनेगा और सेक्स हार्मोन बोले तो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का सिक्रेशन इसी के अंदर में होगा। बच्चों टेस्टिस को अगर अंदर से देखिए बोले तो बाहर वाला जो लेयर है एस्क्रोटम, ये सब जो लेयर है ये क्या दिख रहा है आपको, ये लेयर जो दिख रहा है एस्क्रोटम। तो एस्क्रोटम के अंदर टेस्टिस मौजूद होता है। नहीं, जो टेस्टिस है ये जो सस्पेंडेड रहता है बाहर की ओर एब्डोमिनल कैविटी का, तो पाउच लाइक स्ट्रक्चर जिसको हम लोग क्या बोल रहे थे, एस्क्रोटम। यही जो पाउच लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, तो जो आउटसाइड एब्डोमिनल कैविटी जो है और पाउच लाइक स्ट्रक्चर, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, एस्क्रोटम बोल देते हैं बच्चों। आखिर एस्क्रोटम का क्या फंक्शन है, फंक्शन ऑफ एस्क्रोटम पे हम लोग आए, ये स्क्रोटम का क्या फंक्शन है, तो ये क्या करेगा, प्रोटेक्ट करेगा टेस्टिस को फ्रॉम मैकेनिकल इंजुरी से। स्क्रोटम प्रोटेक्ट करता है टेस्टिस को मैकेनिकल इंजुरी से। और दूसरा इसका जो मेन काम है, ये मेंटेन करता है लो टेम्परेचर। टेस्टिस में लो टेम्परेचर को मेंटेन करने का काम करता है। लो टेम्परेचर मेंटेन करने से फायदा क्या है कि बच्चों स्पर्मेटोजेनेसिस जो होना है, तो जो हम लोगों का एब्डोमेन का जो टेम्परेचर होता है, एब्डोमिनल टेम्परेचर से कम टेम्परेचर चाहिए हमारा स्पर्म बनने के लिए। एब्डोमेन में जो हमारा टेम्परेचर है उससे two to two point five degree centigrade कम चाहिए होता है स्पर्म के प्रोडक्शन के लिए। नहीं तो नॉर्मल जो लोअर देन द नॉर्मल हमारा इंटरनल बॉडी टेम्परेचर जो होता है, तो उससे कम टेम्परेचर चाहिए। कितना कम? Two to two point five degree centigrade come temperature चाहिए होता है। नहीं, और वही जो टेम्परेचर कम रहेगा तब जाके क्या हो जाता है कि स्पर्मेटोजेनेसिस आसानी से होना स्टार्ट हो जाता है। बच्चों यहाँ पे जो हम लोग बात करेंगे स्क्रोटम का, स्क्रोटम जो होता है, स्क्रोटम, तो यहीं पे क्या होता है कि एक कैविटी होता है स्क्रोटल सेक जो कनेक्टेड होता है हमारा एब्डोमिनल कैविटी से, और एब्डोमिनल कैविटी से जो होता है इंगुइनल कैनाल होते हुए कनेक्टेड होता है, इंगुइनल कैनाल होते हुए ये कनेक्ट होता है। अब इंगुइनल कैनाल का क्या काम है, इंगुइनल कैनाल का क्या काम है, इसको हल्का सा फंक्शन आप समझिए। ये जैसे हमारा बॉडी हो गया, ये बॉडी है और यहीं पे मान लीजिए ये लेग वाला रीजन है और यहाँ एस्क्रोटम यहाँ पे है। तो यहीं पे क्या होता है, टेस्टिस सातवें महीने तक हम लोगों का टेस्टिस, छठे महीने तक कहिए कि एब्डोमेन के अंदर था, लेकिन जब सातवां महीना कंप्लीट जैसे हम लोग करेंगे, छठा कंप्लीट सातवां हम जैसे आएंगे, तो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन सिक्रीट होने लगता है और वही टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, ये जो यहाँ कैनाल लाइक स्ट्रक्चर है, इसी का नाम है इंग्नल कैनाल। इंग्नल कैनाल होते हुए टेस्टिस को डिसेंट करवा देता है, बोले तो पाउच में लेके आ जाता है, बोले तो एस्क्रोटल सैक में लेके आ जाएगा। कहाँ पे लेके आ जाएगा? एस्क्रोटल सैक में लेके आ जाता है। तो यही इंग्नल कैनाल, यहाँ पे जो इंग्नल कैनाल आपको दिख रहा है, ये इंग्नल कैनाल को यहाँ दिखाया जा रहा है, ये इंग्नल कैनाल है। इसी के द्वारा टेस्टिस आता है एस्क्रोटल सैक में, लेकिन कब आएगा? सातवें महीने में, सातवें महीने में आएगा। नहीं, <coughs> यहाँ पे क्या होता है, स्पर्मेटिक कोड, ये जो आपको दिख रहा है ये क्या दिख रहा है, स्पर्मेटिक कोड। तो स्पर तो ये स्पर्मेटिक क्या है, कंटेंट स्पर्मेटिक कोड। तो स्पर्मेटिक कोड आपको दिख रहा है यहाँ पे बच्चों। यहाँ पे क्या है, स्पर्मेटिक कोड में आर्टरी होगा, वेन होगा, नर्व होगा, नहीं ये सब मौजूद रहता है। तो आर्टरी हो गया, वेन हो गया, नर्व हो गया, vas deferens and other tissue सब यहाँ पे क्या होता है, मौजूद रहता है। ये जो है रन करेगा कहाँ से, abdomen down to each testicles through inguinal canal. Inguinal canal होते हुए ये नीचे तक आ जाता है। इंग्नल कैनाल होते हुए क्या होगा, नीचे तक आ जाएगा। आइए थोड़ा सा डिटेल बात करते हैं हम लोग टेस्टिस पे। तो ये जो आपको दिख रहा है ये ओवल शेप स्ट्रक्चर, यही हम लोग क्या बात कर रहे हैं इसको, टेस्टिस। टेस्टिस टेस्टिस कहाँ रहेगा, पोजीशन की बात करें तो स्क्रोटम सैक में और गवर्नेकुलम एंड स्पर्मेटिक कोड के सहारे यहाँ पे मौजूद रहता है। टेस्टिस जो होगा कहाँ रहेगा, तो टेस्टिस जो होल्ड होगा पोजीशन जो है स्क्रोटम में, स्क्रोटल सैक जिसको बोलते हैं, gubernaculum and spermatic cord. Spermatic cord जो हम लोग बात करते हैं, गवर्नेकुलम की जो हम लोग बात करते हैं ये क्या है, गवर्नेकुलम जो होता है ये क्या है, अगर इसकी बात करें तो ये क्या हो जाता है, जैसे आप इसमें देखो ये जो लटका हुआ पार्ट है नीचे तक जो टेस्टिस रहेगा गवर्नेकुलम, ये फाइब्रस कोड होता है जो कनेक्ट करता है टेस्टिस को बॉटम ऑफ एस्क्रोटम से। एस्क्रोटम का जो बॉटम वाला रीजन होता है उसी से ये क्या होता है, कनेक्टेड रहता है। नहीं तो गवर्नेकुलम की जो बात करते हैं, ये fibrous cord that connect the testis with the bottom of the scrotum. Clear है? आइए थोड़ा सा हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कुछ देखते हैं। A fibrous cord that connect the testis with the bottom of scrotum तो अभी अभी मैंने आपको बताया क्या आंसर जाएगा, वास डिफरेंस, एपिडिडाइमिस, गवर्नेकुलम और सेमाइनल डक्ट। क्या आंसर जाएगा बच्चों? गवर्नेकुलम। फंक्शन क्या है टेस्टिस का, फंक्शन क्या है, आइए देखते हैं इसका टेस्टिस का फंक्शन। तो हम लोग देखने जा रहे हैं इसका internal structure and function of testis. Internal structure and function of testis से रिलेटेड हम लोग बात करने जा रहे हैं कि क्या है इसका। तो आइए हम लोग इसको देखते हैं बारी बारी से। तो internal structure and function of testis में जो देखेंगे हम लोग, तो इसमें देखिएगा एक तो स्पर्मेटोजेनेसिस तो करवाएगा ही, ये मैं किसकी बात कर रहा हूँ, ये टेस्टिस, वन पेयर जो टेस्टिस है इसी से रिलेटेड बात कर रहे हैं, तो स्पर्मेटोजेनेसिस करवाता है। दूसरा ये क्या करेगा, प्रोडक्शन ऑफ टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, कहने का मतलब मेल हार्मोन। तो वैसा ऑर्गेन, वैसा ऑर्गेन जो क्या करेगा कि हमारा जो वैसा ऑर्गेन जो स्पर्मेटोजेनेसिस करवाएगा और स्पर्मेटोजेनेसिस के साथ साथ सेक्स हार्मोन का प्रोडक्शन कराएगा, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइमरी सेक्स ऑर्गेन। तो ये दोनों जो काम हो रहा है इसी के कारण टेस्टिस को हम लोग क्या बोलते हैं, प्राइमरी सेक्स ऑर्गेन होता है। टेस्टिस क्या है, यही क्या है, प्राइमरी सेक्स ऑर्गेन है। ह्यूमन मेल में प्राइमरी सेक्स ऑर्गेन, इसीलिए हम लोग इसको बोलते हैं। बच्चों आइए इसका डिटेल स्ट्रक्चर हम लोग अगर देखें और पार्ट वाइज इसको देखते हैं कि कहाँ पे कौन कौन सा पार्ट मौजूद होता है। तो ये जो पाइपलाइन स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है इसका नाम क्या है, डिफरेंट डक्ट। इसका नाम क्या हो जाता है, इंटरनल स्ट्रक्चर अगर हम लोग देखें या हिस्टोलॉजी ऑफ टेस्टिस, तो ये डिफरेंट डक्ट कहलाता है। फिर ये जो येलो वाला पाइपलाइन स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये वाला, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एपिडिडाइमिस। एक्चुअल में ये पूरा पार्ट ही यहाँ पे जो हम लोग बात करते हैं इतना दूर, ये क्या पार्ट होता है, एपिडिडाइमिस वाला पार्ट हो जाता है, तो हम लोग उसको बोलते हैं एपिडिडाइमिस। एपिडिडाइमिस के ऊपर में जो ये लाइन दिख रहा है आपको, ये सब, ये सब, ये सब, ये सब क्या कौन सा पार्ट होता है, इफरेंट डक्टल्स, इसको बोलते हैं हम लोग इफरेंट डक्टल्स। इफरेंट डक्टल्स के बाद जो नेक्स्ट देखेंगे हम लोग, ये जो पार्ट है ऊपर की ओर मीजोथीलियम कहलाता है। ये वाला पार्ट जो दिख रहा है यहाँ पे, इस पार्ट का हम लोग नाम क्या देते हैं, एपिडिडाइमिस। तो एपिडिडाइमिस का एक्चुअल में हेड ये कहलाता है, ये क्या है, एपिडिडाइमिस का हेड वाला पार्ट हो जाता है। उसके जस्ट नीचे ये क्या कहलाएगा, टेस्टिस वाला हम लोग पूरा पार्ट की बात करते हैं, टेस्टिस। उसके जस्ट नीचे जो है कन्वोल्यूटेड कन्वुलेटेड होता है, टेस्टिस नहीं, कन्वुलेटेड टेस्टिस तो पूरा ही पार्ट है, ये टेस्टिस तो पूरा ही पार्ट होता है बच्चों, तो ये कन्वुलेटेड कहलाता है। उसके नीचे ये वाला पार्ट, ये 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 सेमनीफेरस ट्यूब्यूल के नाम से जानते हैं हम लोग। सेमनीफेरस ट्यूब्यूल के बाद ये वाला पार्ट जो यहाँ पे नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये जाल की तरह, इसी को बोलते हैं रेटिस टेस्टिस से हम लोग जानते हैं, रेटिस टेस्टिस। और उसके और आगे आए जो स्टेट सेमनीफेरस ट्यूब्यूल, ये वाला पार्ट क्या कहलाता है, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल ही है, लेकिन ये सीधा सीधी हो गया है, तो स्टेट सेमनीफेरस ट्यूब्यूल की बात करते हैं। ये जो नीचे की ओर पार्ट है इसका नाम क्या है, पाराडिडेमिस के नाम से जाना जाता है, पाराडिडेमिस। और उसके भी नीचे इधर जो वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है ये वाला इंटरलोबुलर सेप्टम, ये वाला पार्ट क्या है, इंटरलोबुलर सेप्टम के नाम से हम लोग जानते हैं। और ये दोनों सेप्टम के बीच, दो सेप्टम के बीच का जो ये पार्ट है ये कहलाता है लोब्यूल। ये वाला पार्ट क्या कहलाएगा, जो ये यहाँ लिखा हुआ है ये वाला पार्ट क्या है, लोब्यूल का पार्ट है। तो ये जस्ट टेस्टिस का एक स्ट्रक्चर के बारे में मैंने बताया कि कहाँ का कौन सा पार्ट कहलाएगा, नहीं कहाँ कौन सा पार्ट कहलाएगा। हिस्टोलॉजी ऑफ टेस्टिस पे हम लोग जरा सा आते हैं इसका बच्चों, हिस्टोलॉजी ऑफ टेस्टिस पे जरा सा बात करेंगे कि टेस्टिस का हिस्टोलॉजी क्या है। टेस्टिस की जो हम लोग बात करते हैं, ये टेस्टिस इनक्लोज होता है, टू प्रोटेक्टिव लेयर इसमें मौजूद होता है, और टू प्रोटेक्टिव लेयर जो होता है इसमें, जैसे आउटर लेयर की अगर बात करें तो ट्यूनिका वेजिनेलिस नहीं, और जो इनर लेयर की बात करते हैं आउटर लेयर, और दूसरा जो ट्यूनिका वेजिनेलिस है जो एपिथेलियम कनेक्टिव टिश्यू का बना होता है, और इनर लेयर की जो हम लोग बात करते हैं तो इनर लेयर ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया जो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू का बना होता है। तो बाहर से जो है वो क्या कहलाएगा, vaginalis, tunica vaginalis, outer layer tunica vaginalis, और इनर लेयर जो है ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया जो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू का बना होता है। नहीं तो अब इसमें है ट्यूनिका वेजिनेलिस कौन सा पार्ट है, तो बाहर से जो आपको ग्रीन वाला पार्ट ये दिख रहा है, ये जो ग्रीन ग्रीन ये जो पार्ट दिख रहा है ये कौन सा है, ट्यूनिका वेजिनेलिस। ये वाला पार्ट जो है यही पार्ट को हम लोग क्या बोल रहे हैं, ट्यूनिका वेजिनेलिस के बारे में हम लोग बात करते हैं। और ये क्या होता है, ट्यूनिका वेजिनेलिस की जो बात करें, एक पाउच होता है सीरस मेम्ब्रेन का, पेरिटोनियल लेयर होता है, ये सीरस मेम्ब्रेन का पाउच होता है, पेरिटोनियल लेयर की हम लोग इसमें बात करते हैं बच्चों। और ये क्या होता है, कवर्स द टेस्टिस, ये टेस्टिस को पूरी तरह से कवर करके रखता है। उसके बाद जो नेक्स्ट बात करें ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया, अगर ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया की बात करें तो ये जो लेयर जो ब्लिंक करता हुआ आपको दिख रहा है ये क्या है, ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया से रिलेटेड यहाँ पे बात है। Each testis is enclosed in a fibrous envelope the tunica albuginea. प्रत्येक टेस्टिस की जो बात करें फाइब्रस इनवेलप जो होता है तो उसी का नाम क्या पड़ जाता है, ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया।
और यही जो ट्यूनिका एल्बुजिनिया है ये पार्टीशन काउच कर देता है। It extend inward to form septa that partition the testis into the lobule. मतलब ट्यूनिका एल्ब्यूजिनिया जो है, यही एल्ब्यूजिनिया जो अंदर घुसा हुआ है, ये येलो वाला पार्ट, तो ये एक तरह से क्या किया, पार्टीशन बना के कर दिया। और एक पार्टीशन जो है यहाँ टेस्टिकुलर लोब्यूल के नाम से जाना जाता है, टेस्टिकुलर लोब्यूल के नाम से हम लोग इसको जानते हैं। हिस्टोलॉजी ऑफ टेस्टिस में हम लोग बात करें, टेस्टिकुलर लोब्यूल हो गया ये। बच्चों टेस्टिकुलर लोब्यूल की जो बात करें तो यहाँ एक टेस्टिस में जो बात करें 250 कंपार्टमेंट टेस्टिकुलर लोब्यूल का होता है। इस तरह से जो ये टेस्टिकुलर लोब्यूल आपको पता चल रहा है, ये एक टेस्टिस में कितना होगा, 250 कंपार्टमेंट की हम लोग बात कर रहे हैं टेस्टिकुलर लोब्यूल का। ये जो येलो वाला आपको पार्ट दिख रहा है ये क्या है, टेस्टिकुलर लोब्यूल। और कितना कंपार्टमेंट होगा, 250 कंपार्टमेंट होगा। प्रत्येक लोब्यूल में 1 to 3 highly coiled seminiferous tubule होता है। इस तरह से क्वाइलिंग वाला जो है एक रहेगा, किसी किसी में दो भी और अप टू 3 तक हो सकता है, नहीं तो 1 टू 3 सेमनिफेरस ट्यूब्यूल रहेगा। आइए सेमनिफेरस ट्यूब्यूल पे जरा सा बात करते हैं। अगर सेक्शन काटा जाए सेमनिफेरस ट्यूब्यूल का, और सेमनिफेरस ट्यूब्यूल का सेक्शन काट के देखिएगा तो इस तरीके से आपको सेमनिफेरस ट्यूब्यूल दिख जाएगा। और इसी सेमनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर क्या होता है, जर्मिनल एपिथेलियम होगा या सेल। ये जो आपको दिख रहा है, ये जो आपको दिख रहा है ये जर्मिनल एपिथेलियम इसी सेमनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर में मौजूद होगा। जर्मिनल एपिथेलियम इसी सेमनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर में मौजूद होगा। तो इस सेमनिफेरस ट्यूब्यूल जो है लाइन बाय जर्मिनल एपिथेलियम, इस सेमनिफेरस ट्यूब्यूल की जो बात करेंगे वो लाइन होता है जर्मिनल एपिथेलियम। और जर्मिनल एपिथेलियम की जो हम लोग बात करते हैं तो germinal epithelium consist of undifferentiated male germ cell called spermatogonial mother cell, undifferentiated होगा। और उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, spermatogonial mother gonial, spermatogonial mother cell, या यूं कहिए कि स्पर्म बनाने वाला मदर सेल यहाँ पे होता है। और यहाँ पे जो इन नरिश करने का काम करता है उसका नाम है सार्टोली सेल। जो स्पर्म बनाएगा वो तो मदर सेल बनाएगा, स्पर्मेटोगोनियल मदर सेल, और जो नरिशमेंट का काम करेगा वो कौन करेगा, सार्टोली सेल। स्पर्मेटोगोनिया की जो हम लोग बात करते हैं, स्पर्मेटोगोनिया प्रोड्यूस प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स, और उसी प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट्स में मियोसिस होगा, तो मियोसिस फर्स्ट होगा, देन मियोसिस सेकंड होगा, और finally leads to formation of spermatozoa और स्पर्म जो हम लोग बात करते हैं। नहीं तो कहने का मतलब स्पर्मेटोजेनेसिस की यहाँ पे बात हो रही है। सेमनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर ही क्या होना है, स्पर्मेटोजेनेसिस, और उसी के अंदर जो बन के आएगा तो हम लोग उसको क्या बोलेंगे, स्पर्म। जो बन के आएगा उसको हम लोग क्या बोल देंगे, स्पर्म बोल देंगे।
तो उसके बाद स्पर्म बनने के बाद उसको जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने का काम करेगा तो वो कौन है? सार्टोली सेल। नहीं तो सार्टोली सेल क्या करेगा? Provide nutrition to spermatozoa and produce a hormone called inhibin. Inhibin hormone यहाँ निकाल देगा। इनहिबिन क्या करेगा? इनहिबिट सिक्रेशन एफएसएच का। एफएसएच का जो सिक्रेशन हो रहा था तो इनहिबिन जो है ये क्या करेगा? इसको रुकवा देगा। तो सार्टोली सेल की जो बात कर रहे हैं तो सार्टोली सेल प्रोवाइड करेगा न्यूट्रिशन किसको? स्पर्मेटोजोआ को। और इसके अलावा ये एक हार्मोन निकालता है जिस हार्मोन का नाम क्या है? Inhibin. Inhibin hormone, inhibin hormone FSH जो एंटीरियर पिट्यूटरी से निकलता है, एंटीरियर पिट्यूटरी से निकलने वाले एफएसएच को रोकने का काम करेगा। इंटरस्टिशियल स्पेस की अगर हम लोग बात करें तो दो सेमनिफेरस ट्यूब्यूल के बीच का स्पेस क्या कहलाता है? इंटरस्टिशियल स्पेस। और उसमें इंटरस्टिशियल स्पेस में मौजूद होता है लिडिग सेल। इंटरस्टिशियल स्पेस की जो बात करते हैं तो दो सेमनिफेरस ट्यूब्यूल, जैसे मान लीजिए ये सेमनिफेरस ट्यूब्यूल का अगर पार्ट है इस तरह से, तो ये सेमनिफेरस ट्यूब्यूल के बीच का स्पेस, ये सब स्पेस क्या कहलाएगा? इंटरस्टिशियल स्पेस कहलाएगा। और यही इंटरस्टिशियल स्पेस में मौजूद होता है क्या? लिडिग सेल। इसी के अंतर्गत क्या होगा? लिडिग सेल। और यही जो लिडिग सेल सब आपको दिख रहा है, ये लिडिग सेल यहाँ पे मौजूद है। इंटरस्टिशियल स्पेस की जो बात करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोल देंगे? लिडिग सेल। में और यही करेगा टेस्ट ये करता है। तो ये कहिए एंड्रो बात कर जो मेल हम लोग तो है। के बाद जो हम लोग नेक्स्ट बात करें टेस्टोस्टेरोन से रिलेटेड, तो टेस्टोस्टेरोन में जो हम लोग बात करेंगे बच्चों, तो टेस्टोस्टेरोन में क्या होगा? तो testosterone control development of male secondary sexual character and spermatogenesis. Male का secondary sexual character and spermatogenesis को कंट्रोल कौन करता है? टेस्टोस्टेरोन नाम का हार्मोन, मेल हार्मोन है।
नहीं, अदर इम्यूनोलॉजिकल कंपोनेंट सेल का और भी प्रेजेंट यहाँ पे होता है, ऑल्सो प्रेजेंट। और यहाँ पे जो बात करें सेमनीफेरस ट्यूब्यूल ओपन होगा कहाँ पे, ये जो सेमनीफेरस ट्यूब्यूल की बात कर रहे हैं तो ये सेमनीफेरस ट्यूब्यूल जाके खुल जाता है, कहाँ पे खुलेगा? Vas efferentia through rete testis. Seminiferous tubule जो खुलता है तो भास इफ्रेंसिया में रेटिस टेस्टिस होते हुए खुलता है। तो इसमें देखिए सेमनीफेरस ट्यूब्यूल ये वाला पार्ट है और ये है रेटिस टेस्टिस, ये वाला जो पार्ट है आपको रेटिस टेस्टिस। तो रेटिस टेस्टिस होते हुए ये वाला जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है भास इफ्रेंसिया कहलाता है। ये क्या कहलाता है? भास इफ्रेंसिया। तो वही चीज बता रहा हूँ, the seminiferous tubule open into the vas efferentia through rete testis. Rete testis जो प्रेजेंट होता है मेडिटे मेडिस्टेशियम टेस्टिस पे मौजूद होता है और ये मैस ऑफ कनेक्टिव टिश्यू होता है, नहीं बैक ऑफ टेस्टिस पे मौजूद होता है। नेटवर्क लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पे होता है बच्चों, किसका? रेटिस टेस्टिस का। नोट करके एक दो पॉइंट पे हम लोग बात करेंगे इसका। जैसे एक पॉइंट होता है क्रिप्टो ऑर्चिडम, क्रिप्टो ऑर्चिडम। अब क्रिप्टो ऑर्चिडम किसको बोलते हैं? Undescended testis, testis not descend from abdomen into scrotum, मतलब एब्डोमेन में जो टेस्टिस था वो स्क्रोटम में नहीं आया, तो इस कंडीशन को हम लोग बोलते हैं क्रिप्टो ऑर्चिडम। और अगर ऐसा हुआ है तो टेस्टिस स्पर्म प्रोड्यूस नहीं करेगा, और स्पर्म जब प्रोड्यूस नहीं होगा तो वैसा मेल जिसमें स्पर्म प्रोड्यूस नहीं होगा तो उसको हम लोग क्या बोल देंगे? स्ट्राइल मेल। उसको हम लोग क्या बोल देते हैं? मेल स्ट्राइल हो गया। आइए क्वेश्चन बना के देखते हैं। जैसे क्वेश्चन है, each testis the number of testicular lobules is 350, 420, 250, 500। तो आपको आंसर पता होगा, क्या आंसर है? 250। आइए नेक्स्ट, भास इफ्रेंसिया। हम लोग Human reproductive system में किसके बारे में बात करेंगे? भास इफ्रेंसिया से रिलेटेड हम लोग बात करते हैं। तो भास इफ्रेंसिया में हम लोग बात करेंगे बच्चों, नहीं तो यहाँ देखिए ये वाला जो पार्ट यहाँ पे जो फिगर आपको दिख रहा है, तो इसी में हम लोग किसकी बात करने जा रहे हैं? भाषा, भाषा इफ्रेंसिया। भा-, भाषा इफ्रेंसिया आपको ब्लिंक करता हुआ दिख रहा होगा। ये जो पार्ट है यहाँ पे, यही पार्ट कौन सा है? भाषा इफ्रेंसिया। रेटिस टेस्टिस के जस्ट बाद भास इफ्रेंसिया या भाषा इफ्रेंसिया की हम लोग बात कर रहे हैं।
नहीं, तो यहाँ पे जो सेमनीफेरस ट्यूब्यूल है ओपन होगा किसमें, वासा एफरेंसिया थ्रू रेटिस टेस्टिस। तो सेमनीफेरस ट्यूब्यूल में जो भी स्पर्म बना तो रेटिस टेस्टिस होते हुए कहाँ आ जाएगा, वासा इफ्रेंसिया में आके खुल जाता है। रेटिस टेस्टिस क्या है, तो नेटवर्क है, a network of tubules in the testis carrying spermatozoa from seminiferous tubule to vas vasa efferentia. नहीं, स्पर्मेटोजोआ को सेमनीफेरस ट्यूब्यूल से कहाँ से, वासा इफ्रेंसिया से लेके आने का काम करेगा बच्चों। आगे बात करें तो इपीडिडेमिस, इपीडिडेमिस पे थोड़ा सा बात कर लेते हैं। टेस्टिस के जस्ट ऊपर जो चिपका पड़ा रहता है जिसको हम लोग क्या बोल देते हैं, इपीडिडेमिस। तो इपीडिडेमिस में अगर बात करें तो the vas efferentia leave the testis and open into a narrow tightly coiled tube, जिसको हम लोग क्या नाम देते हैं, epididymis. Epididymis is located along the posterior surface of each testis. नहीं, पोस्टीरियर सरफेस जो है प्रत्येक टेस्टिस का, वहीं पे क्या मिलेगा आपको, इपीडिडेमिस मिल जाएगा। ये जो है स्टोरेज स्पेस देता है किसके लिए, स्पर्म के लिए, नहीं, ताकि स्पर्म वहां पे इपीडिडेमिस में मैच्योर हो पाए। इसको तीन पार्ट में बांटा जाता है, इसको तीन पार्ट में डिफ्रेंशिएट किया है इपीडिडेमिस को। शुरुआती जो पार्ट होता है एपिडिडेमिस का, नहीं, हेड और हेड या कैप्यूट बोला जाता है, कैप्यूट। तो हेड वाला पोर्शन जो कवर किया हुआ है, ये, ये वाला पोर्शन की बात कर रहा है शुरू में ये वाला पोर्शन, तो ये हेड बोल दीजिए या कैप्यूट से रिलेटेड हम लोग इसको बात करेंगे। सेकेंड जो इसका पोर्शन है बी पोर्शन, तो बॉडी ऑफ कॉर्पस कहलाता है या बॉडी ऑफ एपिडिडेमिस, ये वाला पोर्शन बॉडी ऑफ एपिडिडेमिस कहलाएगा या कॉर्पस भी बोलते हैं हम लोग, नहीं। और थर्ड जो पोर्शन जो रेस्ट पार्ट बचा हुआ है इधर वाला पार्ट, तो इसका भी पक्का नाम होगा कुछ ना कुछ, तो टेल बोलिए या कोडा बोल दीजिए, टेल या कोडा नाम से जाना जाता है। तो एपिडिडेमिस जो है, एपिडिडेमिस की जो हम लोग बात करते हैं, इसको कहिए तीन पार्ट में बांट दिया गया है। एक हेड है, हेड बॉडी टेल या caput corpus cauda, caput corpus cauda, नहीं तो जो कैप्यूट की बात करें एपिडिडेमिस का, रिसीव करता है स्पर्मेटोजोआ भाया यहाँ पे भास इफ्रेंसिया, नहीं, ऑफ द मेडिएस्टेशियन टेस्टिस यहाँ पे आएगा। और मेसिव कनेक्टिव टिश्यू जो होता है back of the testis that enclose the rete testis, नहीं रेटिस टेस्टिस होते होगा।
ये जो होता है भास डिफरेंस की अगर बात करें, भास डिफरेंस, तो भास डिफरेंस जो होता है ये क्या होता है, लंबा होता है, नैरो होता है और मस्कुलर ट्यूब होता है, तो भास डिफरेंस कहलाता है। तो यही एपिडिडाइमिस का जो पोस्टीरियर पार्ट है कंटिन्यू जो इस तरह से आ रहा है, तो ये क्या कहलाएगा, भास डिफरेंस वाला पार्ट हम लोग बात कर रहे हैं, नहीं, या कॉडा एपिडिडाइमिस जो है यही कंटिन्यू हो जाएगा किसमें, भास डिफरेंस में। और ये जो लाइन होता है सूडो स्ट्रेटिफाइड कोलुमनार एपिथेलियम, जिसको लेमिना प्रोपरिया के नाम से भी हम लोग जानते हैं, areolar connective tissue, lamina propria जिसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, areolar connective tissue. It start from the tail of epididymis और कॉडा एपिडिडाइमिस जिसको हम लोग बोलते हैं, नहीं, और ये जो पास होगा it pass through the inguinal canal into the abdomen and loop over the urinary bladder. Actual में यहाँ पे है यूरिनरी ब्लडर, ये जो दिख रहा है यूरिनरी ब्लडर, तो इसके ऊपर से इस तरह से इस साइड में आता है, तो उसको क्या बोलता है, लूप। तो यूरिनरी ब्लडर के ऊपर से आएगा। It receive a duct from seminal vesicle. यहीं अगर गौर से देखिए ये आएगा तो सेमाइनल वेसिकल से इधर से डक्ट से आएगा, और यहाँ दोनों आके क्या हो जाता है, ये मिल जाता है। और यहीं पे जो मिलेगा तो the vas deferens and duct of seminal vesicle unite हो जाता है, और यूनाइट होके जो बनाता है इजुकुलेटरी डक्ट। क्या नाम देते हैं हम लोग, इजुकुलेटरी डक्ट। ये है इजुकुलेटरी डक्ट, इजुकुलेटरी डक्ट बनाने का काम करेगा। क्लियर है, ये क्या बनाएगा, इजुकुलेटरी डक्ट। अब इजुकुलेटरी डक्ट यहाँ पे जो बना हुआ है, इसी इजुकुलेटरी डक्ट पे अगर जूम करके देखा जाए, थोड़ा सा हम लोग देखें जूम करके इजुकुलेटरी डक्ट की जो हम लोग यहाँ पे बात करते हैं, तो दो इजुकुलेटरी डक्ट कवर होता है सेंटर ऑफ प्रोस्टेट में और ओपन होता है यूरेथ्रा में। इजुकुलेटरी डक्ट जो आएगा तो एक्चुअल में प्रोस्टेट ग्लैंड का ये डक्ट है इजुकुलेटरी डक्ट, और इजुकुलेटरी डक्ट एक राइट साइड का आएगा एक लेफ्ट साइड का आएगा, नहीं, इजुकुलेटरी डक्ट जो आएगा तो राइट साइड और लेफ्ट साइड का दो इजुकुलेटरी डक्ट आएगा, और ये कहाँ खुलेगा, centre of prostate, prostate gland के सेंटर में जो ओपन हो जाता है कहाँ पे, यूरेथ्रा, जिसको हम लोग बोलते हैं यूरेथ्रा में जाके ये खुल जाएगा। जैसे अगर आपको ये देखना है तो मैं और क्लियर करके इसको आपको दिखाता हूँ और क्लियर व्यू आएगा आपको। तो यहाँ पे जो है एपिडिडाइमिस, तो ये वाला पार्ट बता रहा था, ये एपिडिडाइमिस का पार्ट है, एपिडिडाइमिस की जो हम लोग बात कर रहे थे, और यही एपिडिडाइमिस कंटिन्यू, ये जो पाइपलाइन स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये क्या कहलाता है, भास डिफरेंस। ये लेफ्ट साइड का मैं कवर करके रखा हूँ और उधर राइट साइड का।
और यही दोनों जो आएगा तो इस जगह पे किसी एक साइड में ये जो प्रोस्टेट ग्लैंड आपको दिख रहा है, तो प्रोस्टेट ग्लैंड का अगर मैं सेक्शन थोड़ा सा काट कटिंग करूँ, हाफ हाफ सेक्शन, तो इसी प्रोस्टेट ग्लैंड में ये वाला जो पार्ट है, ये सब ग्लैंडुलर पार्ट हटा देता हूँ, ये वाला पार्ट इजुकुलेटरी डक्ट है। अब इजुकुलेटरी डक्ट को गौर से देखिए तो इधर से क्या आया, सेमा वास डिफरेंस आया, और ये वाला पार्ट है सेमाइनल वेजाइकल। तो भास सेमाइनल वेजाइकल और वास डिफरेंस दोनों आके मिल जाता है कहाँ, इजुकुलेटरी डक्ट में। तो जैसा कि मैंने बताया प्रोस्टेट ग्लैंड का वन यहाँ पे दो इजुकुलेटरी डक्ट होगा, ये लेफ्ट साइड का और उस साइड से जो दूसरा इजुकुलेटरी डक्ट आएगा ये राइट साइड का। अगर इसको भी मैं हटाऊं पूरा प्रोस्टेट को तो देखिए दो डक्ट है। इजुकुलेटरी डक्ट कितना होता है हम लोग में, दो डक्ट है इजुकुलेटरी डक्ट, एक लेफ्ट साइड से एक राइट साइड से, और दोनों आके ओपन हो जाएगा कहाँ पे, यूरिथ्रा। दोनों आके ओपन कहाँ पे हो जाएगा, यूरिथ्रा। और यूरिथ्रा जो होता है यहाँ पे जो दोनों आके ओपन होगा, दो two ejaculatory duct cover in the centre of the prostate and open into the urethra. और यहीं पे carry sperm from vas deferentia and fluid from seminal vesicle into urethra, और वही ट्रांसपोर्ट करेगा स्पर्म थ्रू आउटसाइड। यूरिथ्रा होते हुए ही स्पर्म बाहर आ जाता है। ह्यूमन मेल में क्या है कि यूरिन का बाहर आना और स्पर्म का बाहर आना दोनों एक ही जगह से बाहर आता है। पैसेज ऑफ स्पर्मेटोजोआ की अगर हम लोग बात करें जरा सा, पैसेज ऑफ स्पर्मेटोजोआ या स्पर्म का जो किधर किधर से पास हो रहा है स्पर्म, अगर उसकी हम लोग बात करें तो आपको पता है कि सबसे पहले बनेगा कहाँ, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में बनने के बाद कहाँ आ जाएगा, रेटिस टेस्टिस में। रेटिस टेस्टिस के बाद आ जाएगा भास इफ्रेंसिया में। भास इफ्रेंसिया के बाद कहाँ आ जाएगा, इपीडिडेमिस में। इपीडिडेमिस के बाद कहाँ जाता है, भास डिफरेंस में। भास डिफरेंस के बाद कहाँ पे आएगा, इजुकुलेटरी डक्ट में। इजुकुलेटरी डक्ट के बाद कहाँ पे आता है, यूरिथ्रा में। और यूरिथ्रा होते हुए कहिए कि पास आउट कर दिया जाएगा, इसको बाहर कर दिया जाएगा, नहीं, वेजाइना ऑफ द फीमेल कहाँ पे पहुंचा दिया जाएगा, फीमेल के वेजाइना में इसको पहुंचा दिया जाएगा। आइए कुछ क्वेश्चन हम लोग देते हैं। Epididymis is located on anterior surface of the testis, posterior surface of the testis, नहीं, वेंट्रल टू टेस्टिस और डोर्सल टू टेस्टिस। क्या आंसर जाएगा, पोस्टीरियर सरफेस ऑफ टेस्टिस। आइए थोड़ा सा बात करते हैं हम लोग यूरिथ्रा पे। बच्चों यूरिथ्रा की बात करें, यूरिथ्रा तो यूरिथ्रा क्या होता है, it is shared terminal duct of the reproductive and urinary system. Actual में ये कॉमन होता है। It originate from urinary bladder and pass through penis. कहाँ पे, थ्रू द पेनिस। पेनिस से ये पास कर जाएगा, यूरिथ्रा की जो बात कर रहे हैं।
और ये ओपन हो जाएगा एक्सटर्नल ओपनिंग यूरिथ्रल मिएटस होते हुए बाहर निकलेगा। ये जो पाइपलाइन स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है यही पूरा क्या है, यूरिथ्रा। यही पूरा जो पाइपलाइन स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है यूरिथ्रा। तो यूरिन भी, ये यूरिनरी ब्लडर है तो यूरिन भी इधर से ही पास होगा, और जो उधर से स्पर्म जो आया था तो वो भी यहीं से पास होता है। तो it open outside the external opening call urethral meatus. नहीं, what are male external genitalia? Male external genitalia जो हम लोग बोलते हैं तो किसको बोलते हैं? Penis and scrotum. Penis and scrotum की बात करते हैं हम लोग। तो पहला देखते हैं पेनिस। पेनिस की जो बात करें तो मेल का ये कपुलेटरी ऑर्गन होता है, मेल कपुलेटरी ऑर्गन जिसको हम लोग क्या बोल देते हैं, पेनिस। तो ये जो आपको दिख रहा है यही क्या है, ये पेनिस, आगे वाला पार्ट ग्लांस पेनिस कहलाता है। तो मेल का कपुलेटरी ऑर्गन क्या कहलाता है बच्चों, पेनिस। तो पेनिस की बात करें तो एक्स्ट्रा एब्डोमिनल होता है, ये एब्डोमिनल के बाहर होता है। ये क्या करेगा, serves as urinary duct and also intromittent organ that transfer the spermatozoa to the vagina of the female. Female के वेजाना में इसको भेज दिया जाएगा। बच्चों कट सेक्शन अगर पेनिस का देखा जाए, पेनिस का अगर कट सेक्शन देखा जाए तो ये जो आपको दिख रहा है ये पेनिस है, और पेनिस का कट सेक्शन में देखिएगा कॉर्पस कैवर्नोसम, नहीं कैवर्नोसा पेयर्ड स्ट्रक्चर होता है। ये जो आपको दिख रहा है ये कॉर्पस कैवर्नोसा है, ये दोनों क्या है, कॉर्पस कैवर्नोसा। ये दोनों जो पार्ट है ये क्या है, कॉर्पस कैवर्नोसा है। और इसके अलावा जो कॉर्पस एस्पोंजियोसम हम लोग बोलते हैं तो सिंगल होता है, वेंट्रल होता है, नहीं, और उसी में ये एस्पोंजियोसम की बात करें तो ये उसी से यूरिथ्रा, यूरिथ्रा जो है इसी कॉर्पस एस्पोंजियोसम होते हुए पास आउट होता है। तो ये मैं किसकी बात कर रहा हूँ, कट सेक्शन। ये जो पेनिस है यही पेनिस को अगर काटा जाए, टीएस, टीएस ऑफ पेनिस देखिएगा तो दो कॉर्पस कैवर्नोसम दिखेगा, एक कॉर्पस एस्पोंजियोसम आपको देखने को मिलेगा। तो corpus cavernosum consist of special tissue with space that are filled with blood. Corpus cavernosum में ही ब्लड फिल्ड होता है, और यही ब्लड जब फिल्ड होगा तो ये किसमें हेल्प करता है, इरेक्शन ऑफ पेनिस में। ये ब्लड जब फिल्ड होगा तो यही ब्लड जो फिल्ड होगा तो they help in erection of penis to facilitate insemination. बच्चों मेल को इंसेमिनेट करने के लिए पेनिस का इरेक्ट होना बहुत ही जरूरी है, और पेनिस इरेक्ट होने के लिए कॉर्पस कैवर्नोसम में ब्लड का भरना बहुत जरूरी है। जब तक ब्लड भरेगा नहीं तब तक पेनिस इरेक्ट होगा नहीं। तो पेनिस का जो इरेक्शन है तो ब्लड फिल होने से होगा, नहीं तो आर्टरी होगा, डोर्सल आर्टरी सब होता है, नहीं ये, और इसमें जो है आर्टरी सब क्या करेगा, ब्लड को इसमें ड्रेन करवा देगा। जैसे जैसे ब्लड इसमें आता जाएगा पेनिस इरेक्ट होता चला जाएगा।
नहीं, तब पेनिस इरेक्ट होता चला जाएगा। पेनिस में जो हम लोग बात कर रहे हैं तो पेनिस का जो टिप पार्ट होता है, जिसको हम लोग क्या बोल देते हैं, ग्लांस पेनिस। पेनिस का टिप पार्ट जिसे क्या कहलाता है, ग्लांस पेनिस। जो यहाँ पे दिख रहा है ये कौन सा पार्ट है, ये टिप पार्ट। तो at the tip of the penis corpus spongiosum is enlarge forming a bulbous structure called glans penis. नहीं, उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, glans penis. Glans penis covered होता है फोर स्किन से, या उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रीप्यूस। उसी को हम लोग क्या बोल देते हैं, प्रीप्यूस। नहीं, तो इसको हम लोग प्रीप्यूस बोल देते हैं। उसके बाद जो हम लोग बात करें मेल एसेसरी जेनिटल ग्लैंड के बारे में हम लोग बात करेंगे, तो यहाँ पे क्या करना है आपको, टेक्स्ट बुक में आप जाइए NCERT page number 161 diagram 5.1 B, उसमें अगर आप देखोगे तो क्या दिखेगा आपको, सेमिनल वेजाइकल। उसी में आपको क्या दिख जाएगा, प्रोस्टेट ग्लैंड। उसी में आपको क्या दिख जाएगा, कॉपर्स और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड। नहीं, ये जो दिख रहा है फिगर, तो आप NCERT का भी फिगर देख सकते हो। तो इसमें क्या क्या मैंने बताया, सेमिनल वेजाइकल। तो सेमिनल वेजाइकल जो है ये क्या है, ये वाला पार्ट जो आपको दिख रहा है यही क्या है, सेमिनल वेजाइकल है। प्रोस्टेट ग्लैंड, प्रोस्टेट ग्लैंड ये हॉट शेप स्ट्रक्चर जो दिख रहा है यही क्या है, प्रोस्टेट ग्लैंड है। और बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड या कॉपर्स ग्लैंड, तो कॉपर्स ग्लैंड की जो बात करेंगे हम लोग तो इस जगह पे होता है कॉपर्स ग्लैंड, इस जगह पे, इस जगह पे मिलेगा आपको कॉपर्स ग्लैंड मिलेगा। आइए इस चीज को हम लोग और डिटेल स्ट्रक्चर में हम लोग देखते हैं। इसमें अगर मैं इसकी बात करूं, यहाँ पे ये Male Reproductive System जो आपको दिख रहा है, मैं स्केलेटन यहाँ पे हटा दे रहा हूँ इसका, और देन यही वाला पार्ट जो दिख रहा है आपको क्या दिख रहा है, सेमिनल वेजाइकल। इसी पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, सेमिनल वेजाइकल। लीफ लाइक, ये नहीं, ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है, वन पेयर स्ट्रक्चर होता है सेमिनल वेजाइकल। यूरिनरी ब्लडर के जस्ट पीछे होता है, और प्रोस्टेट ग्लैंड ये आपको जो दिख रहा है इसके ऊपर होता है। सिंगल स्ट्रक्चर होता है ये प्रोस्टेट ग्लैंड। बच्चों प्रोस्टेट ग्लैंड यही है, सिंगल स्ट्रक्चर जो है ये प्रोस्टेट ग्लैंड। और प्रोस्टेट के जस्ट नीचे अगर आप देखोगे तो बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड या कॉपर्स ग्लैंड के नाम से भी जाना जाता है। इसके जस्ट नीचे हम लोग देखेंगे तो क्या है, बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड यानी तो कॉपर्स ग्लैंड के नाम से भी हम लोग जानते हैं। तो सेमिनल वेजाइकल की जो बात करें, सेमिनल वेजाइकल कौन है, ये वाला part present posterior inferior to the urinary bladder. Actual में इसके आगे इस जगह पे क्या होता है, यूरिनरी ब्लडर होता है, तो उसके पीछे में जस्ट चिपका हुआ रहता है। पेयर्ड स्ट्रक्चर होता है, सिंपल ट्यूबुलर ग्लैंड का बना होता है सेमिनल वेजाइकल। ये क्या है, पेयर्ड स्ट्रक्चर है, सिंपल ट्यूबुलर ग्लैंड का बना होता है। तो वही चीज यहाँ पे देखिए, सेमिनल वेजाइकल में जो ये वाला लीफ लाइक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये सेमिनल वेजाइकल है। इधर से भी जो दिख रहा है ये क्या है, seminal vesicle, one pair structure आपको दिख रहा है। तो सेमिनल वेजाइकल क्या है, are paired of simple tubular gland. Seminal vesicle किसका बना हुआ है, सिंपल ट्यूबुलर ग्लैंड का बना हुआ है। और इसका प्रेजेंट कहाँ होगा? Posterior inferior of the urinary bladder. Urinary bladder के जस्ट पीछे के साइड में ये मौजूद होता है। यहाँ पे जो सेमिनल वेसिकल में है फ्लूइड जो कंटेन करता है, आखिर क्या क्या चीज फ्लूइड रखता है, तो इसका फ्लूइड जो होता है सेमिनल वेसिकल का जो सिक्रेशन है, fructose, protein, citric acid, inorganic phosphorus, potassium, prostaglandin, ये सब मौजूद होता है सेमिनल वेसिकल के सिक्रेशन। अब इसमें जो फ्रुक्टोज है वो main energy source, acts as fuel of sperm. Fructose acts main energy source of the sperm outside the body, तो या फ्यूल ऑफ स्पर्म भी बोला जाता है। फ्रुक्टोज को क्या बोलते हैं हम लोग? Fuel of sperm. प्रोटा प्रोस्टाग्लैंडिन जो है mucus lining of the cervix to more reproductive, यहाँ पे receptive to the sperm as well as by aiding the movement of sperm towards the ovum with prostatic contraction of the uterus and fallopian tube, ये काम करवाने में हेल्प करेगा। प्रोस्टेट ग्लैंड जो इनलार्ज हार्ट शेप स्ट्रक्चर जो आपको दिखता है, तो वो क्या होता है? प्रोस्टेट ग्लैंड। जैसे इसमें जो दिखाऊं मैं, तो ये जो इनलार्ज स्ट्रक्चर है हार्ट शेप स्ट्रक्चर, इसी को हम लोग क्या बोल रहे हैं? यही प्रोस्टेट ग्लैंड है। ये पूरा स्ट्रक्चर जो दिख रहा है आपको क्या है? ये प्रोस्टेट ग्लैंड। सबसे खास बात है कि सिंगल होता है, नहीं ये पेयर में नहीं होता है, सिंगल होता है। यूरिनरी ब्लैडर के जस्ट नीचे में मौजूद होता है प्रोस्टेट ग्लैंड। प्रोस्टेट जो ग्लैंड होता है 15 to 30% of the semen जो होता है उसमें इसी का कंट्रीब्यूट है प्रोस्टेट ग्लैंड का। प्रोस्टेट ग्लैंड का कितना कंट्रीब्यूशन बताया? 15 टू 30%। तो इसी प्रोस्टेट ग्लैंड के बारे में यहाँ मैं बताने जा रहा हूँ आपको बच्चों। यहाँ जो प्रोस्टेट ग्लैंड है तो यही जस्ट यूरिनरी ब्लैडर के जस्ट नीचे ये जो दिख रहा है ये प्रोस्टेट ग्लैंड आपको दिख रहा है, नहीं तो जैसा कि बताया सिंगल होगा। जैसा कि मैंने बताया इसमें कि ये बीलो होगा, यूरिनरी ब्लैडर के जस्ट नीचे होगा, नहीं प्रोस्टेट ग्लैंड कितना कवर करेगा, कंट्रीब्यूट करेगा, तो सीमेन में 15 से 30% सीमेन जो होता है इसी प्रोस्टेट ग्लैंड के कारण यहाँ होता है कंट्रीब्यूशन। ये ओवा और स्पर्म को दिखा रहा है। प्रोस्टेट ग्लैंड में जो हम लोग बात कर रहे हैं ये क्या दिखा रहा है? ओवा और स्पर्म। बच्चों फ्लूइड जो होता है प्रोस्टेट ग्लैंड का, ये क्या होता है? Prostate clear and slightly acidic type का फ्लूइड होता है। इसका फ्लूइड जो होता है कैसा होगा प्रोस्टेट का? क्लियर और स्लाइटली एसिडिक होगा। प्रोस्टेटिक सिक्रेशन की बात करें तो एक्टिवेट करता है किसको? स्पर्मेटोजोआ टू प्रोवाइडेड न्यूट्रिशन। नहीं तो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने के लिए उसको क्या करेगा? एक्टिवेट करने का काम करेगा। अब जो एक और ग्लैंड बच गया हम लोग का, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? कॉपर्स ग्लैंड या बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। क्या हम लोग बोलेंगे? कॉपर्स ग्लैंड या बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। अगर प्रोस्टेट ग्लैंड के जस्ट नीचे अगर आप देखोगे तो दो ग्लैंड है, बल्ब की तरह दिखता है और यूरेथ्रा से कनेक्टेड होता है, इसीलिए इसका नाम क्या है? बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड। जस्ट पेनिस के पीछे होता है। बिलो यहाँ पे जो बात करें तो प्रोस्टेट ग्लैंड के नीचे होता है, पेनिस का जो पोजीशन है वहां जहां से स्टार्ट होता है वहीं पे होता है, या यूं कहिए कि जो हमारा कॉर्पस स्पोंजियोसम है उसके पिछला साइड में, पेनिस के पिछला साइड में मौजूद होता है। नहीं, ये जो है कौन, बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड। तो यही जो बल्ब तो देखिएगा, तो ये जो ब्लिंक करता हुआ दिख रहा है आपको, तो below the prostate gland at the beginning of the terminal portion of the penis. नहीं, इसका जो सिक्रेशन होता है वो कैसा होता है, एल्कलाइन फ्लूइड होता है। इसका सिक्रेशन की बात करेंगे तो कैसा होगा बच्चों, एल्कलाइन फ्लूइड होता है। इसका सिक्रेशन क्या काम करेगा, तो लुब्रिकेट करेगा यूरेथ्रा को, एक्स एस फ्लशिंग एजेंट की तरह यहाँ पे काम करता है। नहीं, यूरेथ्रा को लुब्रिकेट करने का काम करता है, फ्लशिंग एजेंट की तरह आपको काम करेगा। ये वाश करता है एसिडिक यूरिनरी रेसिड्यू जो प्रेजेंट हो जाता है यूरेथ्रा में, नहीं, इजुकुलेशन से पहले उसको वाश कर देता है। तो ये इसका काम है। चलिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन कुछ देखते हैं हम लोग। Lubrication of penis, lubrication of penis is also due to the secretion of, lubrication किसका काम है, तो बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड या हम लोग जो बात की कॉपर्स ग्लैंड, उसी का लुब्रिकेशन काम होता है बच्चों। तो यहाँ तक आप लोगों ने देखा, तो यहाँ तक पहले आप लोग कवर कीजिए, फिर अगले सेशन में हम लोग इससे डिटेल बात और भी करेंगे। तो मैं हम लोग जो आज देखे क्या देखे, Male Reproductive System से रिलेटेड बात देखे, Male Reproductive System से रिलेटेड बात देखे बच्चों। ये मैं जस्ट लाइन बाय लाइन आपका NCERT कवर कर रहा हूँ। NCERT का मेन मेन जो है सारा कवर हो जाएगा आपका। और अगर आपको इसको अच्छे से और करना है तो आप NCERT सामने रख के पढ़िए, तो और भी ज़्यादा इसमें आपका मजा आएगा। तो Human Reproductive System में जो हम लोग जो देखे तो मेल वाला पार्ट पूरा हम लोग देख लिए हैं कि मेल वाला पार्ट में क्या-क्या चीज़ होता है, मेल का कौन-कौन सा ग्लैंड होता है, ये सब चीज़ हम लोग देख चुके हैं। नेक्स्ट जो मैं लेक्चर दूंगा उसमें आपको female Reproductive System से रिलेटेड सारा बात डिटेल में हम लोग करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों, थैंक यू।